यार यूट्यूब करियर में ना ये मेरी वाली बेस्ट वीडियो होने वाली है और आपके भी यूट्यूब करियर में ये आपके देखने वाली बेस्ट वीडियो होने वाली है, क्योंकि आज मैं आपको यूट्यूब का बहुत ही टफ टॉपिक बहुत इजीली सिखा दूंगी। अब आपको बैठ के सोचने की जरूरत नहीं है कि अच्छा ये टैग लिखूं वो टैग लिखूं। जहां आप सिर्फ पाँच या पचास टैग सोच पाते थे, आपको मैं एक एक्सेस दूंगी, आप पाँच हजार दस हजार तक टैग लगा सकते हो अगर आपके पास टाइम हो तो। पर्सनली मैं एक हज़ार दो हज़ार टैग से ऊपर नहीं लगाती हूँ। कहाँ लगाती हूँ, कैसे लगाती हूँ, मैं आपको आज सारे राज अपने शेयर करने वाली हूँ, तो वीडियो का एंड तक देखिएगा। टैग्स लगाने में दो इश्यूज आते हैं मेन। एक तो ये इशू होता है कि हम टैग्स जो है वो कहाँ से लें, ठीक है। दूसरा इशू एक और बहुत बड़ा यूट्यूबर का होता है, वो मैं आपको थोड़ा वीडियो के एंड पर बताऊंगी <clears throat> और साथ ही साथ इन दोनों का सोल्यूशन भी हम वीडियो के दरमियान जानेंगे। तो मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पर डेमो देती हूँ कि मैंने अपने चैनल के ऊपर क्या किया हुआ है कि मेरे मैं जब भी किसी चैनल की seo करती हूँ या किसी गिग के seo करती हूँ वो क्यों रैंक कर जाती है और क्या सारा जो है ना प्रोसीजर है। तो आपको यहाँ पर नज़र आ रहा होगा, यहाँ पर मेरे पास कुछ एक्सटेंशन है, प्लस मैंने यहाँ पर भी कुछ वेबसाइट्स रखी हुई हैं। तो आपको अच्छे से समझ आ जाए इसके लिए मैं आपको एक फ्रेशली क्रोम ब्राउजर के ऊपर सिखाऊंगी कि किस तरह से आपने seo के लिए अपनी वेबसाइट्स और एक्सटेंशन ऐड करनी है, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको दिखा देती हूँ कि फिलहाल मेरे पास यहाँ पे कोई एक्सटेंशन या वेबसाइट नहीं है, बिल्कुल स्टार्टिंग से हम लेंगे। सबसे पहली एक्सटेंशन जो मैं आप सबको रेकमेंड करना चाहूंगी वो है vid iq। ये बहुत सारे लोगों को पता है, लेकिन इसका इस्तेमाल किस तरह करना है ये हम में से मोस्टली लोगों को नहीं पता है। Vid x, vid I Q extension download यहाँ पर लिखेंगे और यहाँ से हम vid iq extension और यहाँ से हम इसको जो है अपने गूगल ब्राउजर के साथ साइन इन कर देंगे। देखिए ये एक लौती ऐसी वेबसाइट है जिसको मैं कहूँगी कि आप अपने चैनल के साथ अटैच कर सकते हैं। बहुत सेफ साइट है, इससे आपके चैनल को कोई नुकसान नहीं होगा। बेसिकली ट्यूब बडी को आप फ्री वर्जन में कर दो तो ये vid iq बन जाता है आपका। इसको हम ऐड टू क्रोम कर देंगे और इसके बे इंतहा फायदे हैं, बे इंतहा फायदे हैं। आज मैं ओनली ऑन आपको बताऊंगी इससे seo किस तरह से निकालने हैं, जो इसके ओवरऑल फायदे हैं उस पर फिर कभी वीडियो बना लेंगे। ये आ गई है हमारे पास एक्सटेंशन, ऐड टू क्रोम कर देंगे और इसको यहाँ से आपने ऐड कर लेना है। ये डाउनलोड होना स्टार्ट हो गई है और विद इन अ सेकेंड ये डाउनलोड हो चुकी है। आपको थोड़ा टाइम ले तो इसमें इशू नहीं है, मेरा थोड़ा इंटरनेट हाई वाला लगा हुआ है तो इसलिए मेरी जल्दी एक्सटेंशन जो है वो डाउनलोड हो गई है। ये एक्सटेंशन डाउनलोड करने के बाद आपका यूट्यूब का पूरा का पूरा सरफेस चेंज हो जाएगा। ये देखिए मैं इसको रिफ्रेश करती हूँ, एक्सटेंशन को पहले हम ऐड कर लेते हैं, यहाँ पर पिन कर लेते हैं। देखिए अभी जो आपको नजर आ रहा था ना जिस तरह का, बल्कि हम ऐसा करते हैं, मेरा ही कैनवा कोर्स मैं I T E पर करवा रही हूँ, आप चाहो तो जाके देख सकते हो। बहुत ज़बरदस्त कोर्स हो रहा है और हमारे पास ऑडियंस भी बहुत ज़बरदस्त आ रही है। आप वहाँ पर जाके अपने क्वेश्चंस वगैरह पूछ सकते हो और बहुत सारी चीज़ें क्लियर कर सकते हो। तो यहाँ पर जो है हमें यहाँ पर एक पूरा स्ट्रक्चर देखने को मिल जाता है, लेकिन हम क्या करेंगे कि हमने रहना है कीवर्ड के टॉपिक के अंदर। तो ये देखो यहाँ पर चैनल के कीवर्ड भी आपको मिल रहे हैं और यहाँ पर वीडियो के कीवर्ड भी मिल रहे हैं। कोई भी वीडियो आपको पॉपुलर लगे या लगे कि हाँ ये बहुत वायरल जा रही है, तो जस्ट सिंपली आपने यहाँ से उसकी कीवर्ड कॉपी करके अपनी किसी भी वीडियो के अंदर आप उन कीवर्ड को एज इट इज पेस्ट कर सकते हो। इससे आपको पता चल जाएगा कि सामने वाले के कीवर्ड क्या है जो उसकी वीडियो इतनी ज्यादा वायरल गई है। आप चाहो तो यहाँ पर भी कीवर्ड ऐड कर सकते हो, आप चाहो तो डिस्क्रिप्शन के अंदर भी कीवर्ड ऐड कर सकते हो। कीवर्ड ऐड करते हुए बस आपने ये ध्यान रखना है कि आपने मिसगाइड नहीं करना और गलत कीवर्ड नहीं लगाने हैं। गलत कीवर्ड से मेरा मुराद है अगर आपका चैनल है कुकिंग का तो आपने कॉमेडी कीवर्ड्स नहीं लगाने, ना ही टेक के कीवर्ड्स लगाने, ना मनी के कीवर्ड लगाने हैं। इससे आपका चैनल जो है परमानेंट बैन हो सकता है। अब हम जल्दी से चलते हैं हमारी सेकंड एक्सटेंशन की तरफ। और इन फ्यूचर अगर मैं vid iq की एक डिटेल वीडियो बनाऊंगी तो आपको कार्ड्स के अंदर मिल जाएगी, ऊपर आपको नजर आ जाएगा, या इस वीडियो में मैं आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर उसको डाल दूंगी, तो आप वो भी वीडियो देख लीजिएगा। एक और एक्सटेंशन जिसको मैं यूज करती हूँ अपने कीवर्ड्स के लिए और आप उसको वेबसाइट के लिए भी यूज कर सकते हो, ये मैं खास तौर पे अपने डिस्क्रिप्शन के अंदर कीवर्ड्स डालने के लिए इस्तेमाल करती हूँ। उसका नाम है कीवर्ड्स एवरीवेयर। आपने इस एक्सटेंशन के ऊपर आ जाना है और इसको भी ऐड टू क्रोम कर देना है। अब यहाँ पर देखिए, इसके बाद आपको मजीद आपका जो यूट्यूब का, अ, सरफेस होगा वो मजीद थोड़ा चेंज नजर आएगा। मैं इसको रिफ्रेश करके दिखाती हूँ आपको। अब यहाँ से देखिए जो कीवर्ड्स हम लोगों को इस तरह से मिल रहे थे, मैं आपको इसका, अ, जो है थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देती हूँ यहाँ पर लगा के। देखिए जो कीवर्ड्स आपको इस तरह से मिल रहे थे, जो कि हमें डिस्क्रिप्शन के अंदर स्पेशली इस तरह के कीवर्ड नहीं लगाने हैं, बहुत ही अनप्रोफेशनल लगते हैं, इनको कट कर देती हूँ। वही हमें keyword everywhere ऐड करने की वजह से हम यहाँ से इसको कॉपी करके और यहाँ डिस्क्रिप्शन के अंदर अगर लगाएंगे तो ये बहुत ही साफ क्लीन लग रहे हैं और ये सर्च के अंदर भी आएंगे। जो पहले वाले कीवर्ड थे डिस्क्रिप्शन के लगे कीवर्ड से वो सर्च में नहीं आएंगे, वो जस्ट टैग्स के लिए यूज होते हैं जो कि यहाँ नीचे है टैग।
यहाँ पर। साथ ही साथ vid iq का एक और बहुत प्यारा सा फीचर है, ये देखिए, अ, यहाँ पर 62.3 लिखा हुआ है। ये आपको शो करता है कि इसका जो रैंक है वो इतना है, यानी कि 62.3 रैंक है इस कीवर्ड का, ये आपकी वीडियो को ऊपर लेके जा सकता है। ठीक है, अब आप, आपको मैंने दो एक्सटेंशंस बता दिए, अब मैं आपको दो बहुत ही बेहतरीन वेबसाइट्स बताऊंगी। एक वेबसाइट जो कि मैं यूज करती हूँ टैग्स के लिए वो है rapid tags. बहुत ही बेहतरीन वेबसाइट है। जो भी आपका टॉपिक होगा आपने जस्ट यहाँ पर आकर लिख देना है। फॉर एग्जांपल हम अगर कोई हॉरर, अ, जो है वीडियो बना रहे हैं या कोई गोस्ट के टॉपिक पर बना रहे हैं तो आप जस्ट यहाँ पर आके लिखोगे गोस्ट और आपके पास सारे के सारे कीवर्ड्स आ जाएंगे। और यहाँ पर एरे गहरे कीवर्ड्स नहीं आते, बहुत बेहतरीन कीवर्ड्स आते हैं। हम इसको कॉपी करके अपने, अ, जो है ना यहाँ पर पेस्ट कर सकते हैं और ये कीवर्ड्स बहुत बेहतरीन लगकर आ जाएंगे। <clears throat> बहुत इजी वेबसाइट है और बहुत इजी टू यूज है। आप चाहो तो इसको यहाँ से कॉपी करके यहाँ पर ऐड भी कर सकते हो और ऊपर लिख लो rapid tags और हम यहाँ पर इसको डन कर लेते हैं। फोर्थ जो है वेबसाइट वो मैं यूज करती हूँ google keyword planner। ये हमारी google keyword planner है। कीवर्ड टूल इसका नाम है, keyword tool dot I O इसका जो है वो एड्रेस है। लेकिन, अ, अगेन मैं इसका जो है आपको लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर दे दूंगी, वहां से आप जाएंगे तो आपको मजीद इजी रहेगा और आप कॉन्फिडेंट होगे कि आप सही वेबसाइट पर आए हो। यहाँ पर हम आकर अपना टॉपिक सर्च करेंगे। यहाँ पर ये देखिए, ये वेबसाइट जो है ना बेसिकली परचेज करनी पड़ती है। आप चाहो तो परचेज कर लो, चाहो तो परचेज ना करो। ये एक बहुत ही बेहतरीन वेबसाइट है। इसके अंदर देखो आपको पहले तो वो आपको कीवर्ड दे देता है। कीवर्ड के हवाले से आप यहाँ पर फर्स्ट टेन कीवर्ड भी उठा लेते हो ना, उसको टैग के अंदर लगा लेते हो और नेक्स्ट टेन जो डिस्क्रिप्शन के अंदर लगा लेते हो तो भी आपका काम चल जाएगा, आपकी चीज रैंक कर जाएगी, चाहे वो फाइवर की गिग हो या चाहे वो यूट्यूब की वीडियो हो। देन आपको वो शो करवा रहा है यहाँ पर सर्च वॉल्यूम। ये इतने लोग हैं जो कि इस वर्ड को सर्च करते हैं, ठीक है, जो ऑडियंस है आपकी वो इतनी है जो कि इसको सर्च करती है। देन है अगेन ट्रेंड, इस वर्ड का जो ट्रेंड है ना वो ये चल रहा है। मनी का ट्रेंड जो है वो नीचे जा रहा है, मनी ट्री का ट्रेंड जो है ना वो ऊपर जा रहा है, वर्जिन मनी का जो ट्रेंड है वो भी ऊपर जा रहा है, and spend Bill Gates money, ये भी ट्रेंड जो है वो नीचे आ रहा है। देन यहाँ पे उसी ट्रेंड के, अ, रिलेटेड ग्राफ बने हुए हैं।
फिर उसके बाद है average CPC in USD, US dollar. इसका क्या मतलब है कि अगर आप ये वाला कीवर्ड यूज करोगे और लोग आपकी वीडियो सर्च करेंगे इस कीवर्ड से तो आपको इतने डॉलर मिलेंगे एक हज़ार व्यूज के ऊपर। अगर मैं अपने चैनल के ऊपर how to make money online का कीवर्ड लगाती हूँ तो उसके ऊपर मुझे एक हज़ार व्यूज आते हैं तो मेरा one point twenty five dollar बन जाएंगे। देन आपको वो बता रहे हैं कि इसके अंदर कंपटीशन कितना है। कंपटीशन जो है उसका मनी वाला जो कीवर्ड है उसका लेवल 19 है, यानी कि लो है। मनी ट्री का कंपटीशन बहुत हाई है, 99 चल रहा है। देन आपको वो अगेन थोड़े से बता रहा है। अच्छा, वीडियो के स्टार्ट में मैंने आपको बताया था कि दो प्रॉब्लम होती है, एक कीवर्ड कहाँ से उठाए और दूसरा कीवर्ड कहाँ पे लगाए, और ये कि कितने कीवर्ड्स लगाने चाहिए, ठीक है। तो ये दो इश्यूज होते हैं मेन यूट्यूबर के। एक इशू का सोल्यूशन तो मैंने आपको बता दिया कि भाई कीवर्ड आपने यहाँ से उठाने, आप जितने चाहो कीवर्ड यहाँ से उठा सकते हो। पाँच दस हजार तो मैंने फिर भी कम बोले, आप एक लाख कीवर्ड भी यहाँ से उठा सकते हो। लेकिन अब मसला ये है कि सारा सारा दिन कीवर्ड थोड़ी ना लगाते रहना है। कीवर्ड आप ज्यादा से ज्यादा एक हजार या दो हजार लगा लो, ताकि गूगल भी कंफ्यूज ना हो कि भाई इसने तो वीडियो के अंदर पूरी दुनिया ही लिख दी है। तो इस तरह से भी नहीं करना कि आप जस्ट ऐसे ही बिना अपनी इंटेलिजेंस को यूज किए हुए कीवर्ड्स ऐसे ही आ, उसके अंदर एक तरह से ठूस दो। ये हरकत नहीं करनी है, इससे आपकी वीडियो रैंक नहीं करेगी। आपकी वीडियो किस चीज से रैंक करेगी, वो चीज ये होगी कि आपने अपनी इंटेलिजेंस यूज करनी है, अपना दिमाग यूज करना है। आपको मैं जस्ट ये बता सकती हूँ कि आपने रास्ते पे कौन से रास्ते पे चलना है। अब वो आप किस तरह से चलते हो, अपने हाथों से चलते हो, पाँव से चलते हो, उल्टे होके चलते हो, सीधे होके चलते हो, ये आपका जो है वो अमल है कि आप किस तरह से उसके ऊपर चलते हो, किस तरह से उसको अपने लिए वर्क करते हो। तो आपने अपनी इंटेलिजेंस यूज करनी है, आपने सोचना है कि अच्छा ये वाले कीवर्ड इस तरह से यूज हो रहे हैं, ये इस तरह से रैंक कर रहे हैं, तो इनको मैंने ऐसे यूज करना है। अच्छा, ये आपको पता कैसे चलेगा कि हम अब कौन से कीवर्ड यूज करें, कौन से ना करें? तो इसका सबसे आसान सोल्यूशन और सबसे आसान जवाब है, आपको पता चलेगा वक्त के साथ, एक्सपीरियंस के साथ। जैसे जैसे आप कीवर्ड्स बनाते जाओगे, वीडियोस बनाते जाओगे, लोगों का काम करते जाओगे, अपना काम करते जाओगे, आपको एक्सपीरियंस आता जाएगा, आपको खुद ही पता चलता जाएगा कि अच्छा ये कीवर्ड रैंक करते हैं, इस वेब वेबसाइट से इस टॉपिक के कीवर्ड रैंक करते हैं। जितना काम करते जाओगे उतने आप इस काम के अंदर इंटेलिजेंट होते जाओगे। आई होप सो आपको कीवर्ड्स का सब कुछ समझ आ गया होगा। और मैंने भी कोशिश की है कि मैं अपनी एक तरह से जान मार दूं कि आपको सारी चीज़ें इसके अंदर समझ आ जाए। और नेक्स्ट टाइम आप जो भी वीडियो बनाओ या फाइवर की गिग या कोई भी आप चीज़ करो या कोई वेबसाइट इवन के आप ऐसी यूज़ करो वेबसाइट के, तो आपको कोई इशू ना हो और आपका टोटली टाइम भी बच जाए और साथ में आपकी चीज़ भी रैंक कर जाए। तो इसी के साथ अल्लाह हाफिज़। अगर आपको मेरी मज़ीद वीडियो देखनी है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और मेरी और भी बहुत सारे इंटरेस्टिंग टॉपिक पर वीडियो बनी हुई है, वो देखना ना भूलिएगा। इसी के साथ अल्लाह हाफिज़।